हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है BPSC History का practice set 69 है। तो अगर आप TGT, PGT, LT grade, GIC और असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो के अंत तक बने रहिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला नंबर क्वेश्चन, जो 91 नंबर से शुरू होगा। क्वेश्चन है आपका, किसने 1873 में सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी? किसने 1873 में सत्यशोधक समाज की स्थापना की? ऑप्शन ए है गोपाल कृष्ण गोखले, बी है ज्योतिबा फूले, सी है शिवनाथ शास्त्री, डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आंसर आपका जाएगा बी के साथ, ज्योतिबा फूले। सत्यशोधक समाज की 1873 में किसने स्थापना की थी? तो ज्योतिबा फूले ने की थी। व्याख्या देखिए, व्याख्या 1873 ईस्वी में सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फूले ने की थी। इनका जन्म 1827 में एक माली के घर हुआ था। तो जन्म कब हुआ है ज्योतिबा फूले का? तो 1827 ईस्वी में है। और सत्यशोधक समाज की स्थापना कब कर रहे हैं? 1873 में। इन्होंने शक्तिशाली गैर ब्राह्मण आंदोलन का संचालन किया। इन्होंने शक्तिशाली ब्राह्मण विरोधी जो आंदोलन होते हैं उसका इन्होंने संचालन किया। इन्होंने अपनी पुस्तक गुलामगिरी 1872 में और अपने संगठन शोध शोध जो समाज सो, सत्य शोधक जो समाज बनाए थे उनके द्वारा पाखंडी ब्राह्मणों एवं उनके अवसरवादी धर्म ग्रंथों से निम्न जातियों की रक्षा की आवश्यकता पर क्या किया, बल दिया। इन्होंने गुलामगिरी एक पुस्तक लिखी, उसमें भी इन्होंने जो ब्राह्मण में कुरीतियां थी, ब्राह्मणवाद कह सकते हैं, ये ब्राह्मणों के नहीं, ब्राह्मणवाद जो है विचारधारा उसके विरोधी थे। ठीक है, ये ब्राह्मणों के नहीं, ब्राह्मणवाद जो विचारा है उनके जो अवसरवादी उनके धर्म ग्रंथ है वो सब उनके ये घोर विरोधी थे। तो कह सकते हैं कि गैर ब्राह्मण आंदोलन इन्होंने चलाया था, तो ये है। और उनकी जो पुस्तक है वो गुलामगिरी है। कौन है? गुलामगिरी है। तो इसको आप याद रखिएगा कि उन्होंने राजा अरे सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फूले ने किया था। ये पुरुष हैं, ठीक है। और इनके द्वारा जो लिखी गई पुस्तक है वो गुलामगिरी है, जो 1872 में लिखी गई थी। सत्यशोधक समाज की स्थापना जो की गई है 1873 में। तो ये मुख्य तथ्यों को आप जरूर नोट कर लीजिए। आगे देखिए, क्वेश्चन उसी से पूछ लिया। क्वेश्चन है आपका, गुलामगिरी किसकी रचना है? गुलामगिरी किसकी रचना है? तो आंसर हो जाएगा ज्योतिबा फूलों की, ज्योतिबा फूले की गुलामगिरी रचना है। व्याख्या ऊपर हमने देख चुका है। तिरानवे नंबर क्वेश्चन, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की? थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की? ऑप्शन ए है madam H P Blavatsky, option B है राजा राम मोहन राय, सी है महात्मा गांधी, डी है आपका स्वामी विवेकानंद। तो आंसर आपका ए के साथ जाएगा, मैडम एच पी ब्लावेटस्की जो हैं उन्होंने थियोसोफिकल सोसाइटी की क्या है स्थापना की थी। राजा राम मोहन राय की बात करते हैं तो इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। महात्मा गांधी, इन्होंने जो है हिंद स्वराज इनकी पुस्तक है उसको जाना जाता है। इनके द्वारा कई आंदोलन चलाए गए हैं, जिसमें चंपारण आंदोलन पहला था जो 1917 में चलाया गया, फिर इसके बाद असहयोग 1920-22 जो था, और इसके बाद ये सविनय अवज्ञा आंदोलन हो गया आपका, फिर भारत छोड़ो आंदोलन। और ये आपके स्वामी विवेकानंद जो है आर्य समाज के संस्थापक थे। तो ये तथ्यों को आप नोट कर लीजिएगा। स्वामी विवेकानंद, सॉरी स्वामी विवेकानंद जो है रामकृष्ण मिशन के संस्थापक थे दोस्तों, यहाँ पे हमने गलत बोला। स्वामी दयानंद सरस्वती रहेगा तब वो आर्य समाज के हैं, ये हम गलती कल बताए थे, तो ये गलती नहीं करना है। स्वामी विवेकानंद है तो रामकृष्ण मिशन के संस्थापक हैं, और स्वामी दयानंद सरस्वती है तब वो क्या है आर्य समाज के संस्थापक हैं, उनको आप याद रखिएगा, यहाँ से गलती हो गई थी। व्याख्या देखिए, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना एक रूसी महिला मैडम एच पी वलाटेसली वलाटस्की वलाटस्की जो हैं अमेरिकी सैनिक अधिकारी कर्नल अल्काट और विलियम क्वान जज एवं अन्य द्वारा 1875 में न्यूयॉर्क में की गई थी। तो जो थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना है वो कहाँ पे की गई थी? न्यूयॉर्क में की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? तो उसमें कई हैं, जिसमें क्या है मैडम एच पी वला वलाटस्की जो हैं ब्लावट्स्की वो महत्वपूर्ण हैं। उनके अलावा और संस्थापक सदस्यों में कर्नल अल्काट का भी नाम आता है। तो ये दो मुख्य हैं जो मैडम बला बलावस्की रहता है कहीं कहीं, तो बला टस्की है यहाँ पे लिखा गया है, तो जो भी है ये ब्लावस्की और इनके द्वारा जो कर्नल अलकाट हैं, ये दोनों ये दोनों लोगों ने क्या है मिलकर इस संस्था की स्थापना की थी। और उसमें एक नया नाम और मिल गया, विलियम क्वान जज। विलियम क्वान जज है। ये तीन लोग जो है संस्थापक सदस्य में आ जाते हैं। अगर तीनों लोग का कहीं नाम आता है और बाकी के किसी का नाम नहीं रहेगा, इसमें तीनों में किसी एक ही का नाम है, तो अगर पूछ दे कि थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी, तो आप तीनों में से अगर एक का नाम है, चाहे एक का नाम वो ऑप्शन में यही मिल रहा है तो आप यही आंसर कर लेंगे, ठीक है। लेकिन ये दोनों नहीं रहेंगे तब।
ये दोनों का नाम रहेगा साथ में, तब आपको ये नहीं करना है, आपको इन दोनों पे ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, वैसे साथ में देगा नहीं, अधिकांश क्या करता है दोनों लोग को साथ में देता है, इनको और इनको साथ में देता है, लेकिन इस बार क्या है एक ही को लोग को दिया है, तो वो आपको याद में रखना है। आगे देख, देखते हैं, इस सोसाइटी के संस्थापक अठारह सौ बयासी में मद्रास के पास अंडयार नामक स्थान पर सोसाइटी का मुख्यालय स्थापित किए, जो बाद में इसका अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय बना। इसका मुख्य उद्देश्य प्राचीन हिंदू धर्म में लोगों के आत्मविश्वास को जगाना और बढ़ाना तथा धर्म को समाज सेवा का मुख्य आधार बनाना था। जबकि राजा राम मोहन राय द्वारा 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। स्वामी विवेकानंद द्वारा अठारह में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की गई थी। आगे चलते हैं, चौरानवे नंबर क्वेश्चन है आपका, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? ए ऑप्शन है कस्तूरबा गांधी, बी है श्रीमती एनी बेसेंट, सी है सरोजिनी नायडू, डी है भक्ति लक्ष्मी देसाई, ई है उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो आंसर आपका जाएगा बी के साथ, श्री एनी बेसेंट। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो एनी बेसेंट थी, इसको आप याद रखिएगा। व्याख्या देखिए, एनी बेसेंट आयरलैंड से थी। एनी बेसेंट कहाँ की रहने वाली थी मूल रूप से? तो आयरलैंड का, इंग्लैंड से ही सटा हुआ है आयरलैंड, तो वहीं की थी। इस समय आयरलैंड अलग है, ठीक है। वे वर्ष 1907 से 1933 तक थियोसोफिकल सोसाइटी की प्रधान रही। 1907 से 1933 तक थियोसोफिकल सोसाइटी की क्या रही? प्रधान रही। वर्ष 1916 में होम रूल लीग की स्थापना की। होम रूल लीग की स्थापना दो लोग करते हैं, ये आपके एनी बेसेंट है और इस, इसके बाद जो है आप बाल गंगाधर तिलक, बाल गंगाधर तिलक पहले स्थापना करते हैं, ये थोड़ा लेट करती हैं, तो दो तीन महीने चार छः महीने का अंतर है। उनका अप्रैल में होता है, इनका शायद सितंबर उतंबर में होता है, चार महीने के बाद। तो ये बाद में की है, उनका पहले। अगर क्रम बैठाने को देगा तो बाल गंगाधर होम रूल जो है पहले चलाए थे, एनी बेसेंट ने बाद में चलाया था, बस इतना याद रखिएगा, उसी के अनुसार क्रम में आप कर लीजिएगा। आगे देखते हैं, वर्ष 1917 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष बनी। ये भी डेट याद रखना है कि 1917 में इनको पहली महिला के रूप में अध्यक्ष बनने का मौका मिला था कांग्रेस का। कांग्रेस का अध्यक्ष कब बनी थी? तो 1917 में बनी थी।
वर्ष 1925 में कानपुर में हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के चालीसवें अधिवेशन में सरोजनी नायडू कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष तथा दूसरी महिला अध्यक्ष बनी। तो सरोजनी नायडू जो थी वो दूसरी थी, दूसरी महिला अध्यक्ष थी। लेकिन अगर भारतीय पूछा जाएगा तो भारतीय कौन हो जाएगा? एनी बेसेंट तो भारतीय नहीं थी, ये कहाँ की है? तो आयरलैंड की है। तो ये पहली महिला तो हो जाएंगी, लेकिन पहली प्रथम भारतीय महिला अगर पूछा जाएगा तब आपकी सरोजनी नायडू हो जाएगा। क्वेश्चन आपका यहीं से दो तीन बन जाएगा। कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? Annie Besant. कांग्रेस की दूसरी महिला अध्यक्ष कौन थी? तो सरोजनी नायडू। कांग्रेस की प्रथम भारतीय मतलब अध्यक्ष कौन थी? कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? तो आपका सरोजनी नायडू ही होगा। तो ये याद रखिएगा, यहीं से क्वेश्चन पूछा जाता है, इसमें कंफ्यूजन नहीं होना है। अगला क्वेश्चन, भारत में नारी आंदोलन इनकी प्रेरणा से प्रारंभ हुआ। नारी आंदोलन इसमें से किसके प्रेरणा से प्रारंभ हुआ था? तो पद्माबाई रानाडे, एनी बेसेंट, सरोजनी नायडू, ज्योतिबा फूले। तो ऑप्शन ऐसा है तो आंसर आप ज्योतिबा फूले को करेंगे। ऑप्शन ये ऐसा दिया है कि आपको करना ही है तो ज्योतिबा फूले को करेंगे। दोस्तों भारत में नारी आंदोलन इनकी प्रेरणा से प्रारंभ हुआ, तो आंसर हो जाएगा डी ज्योतिबा फूले। व्याख्या देखिए, प्रश्नगत विकल्पों में भारी भारत में नारी आंदोलन ज्योतिबा फूले की प्रेरणा से क्या हुआ? प्रारंभ हुआ। ज्योतिबा फूले मानते थे कि महिलाओं एवं दलितों का उत्थान करके ही सामाजिक बुराइयों को दूर किया जा सकता है। 1848 में इन्होंने लड़कियों के लिए स्कूल खोला। कित-, कितने सन में? तो 1848 में। यह लड़कियों के लिए भारत का प्रथम स्कूल था। आधुनिक भारत में महिला आंदोलन की प्रेरणा स्रोत रमाबाई रानाडे रही हैं। महागोविंद रानाडे, जो महागोविंद रानाडे की पत्नी श्रीमती रमाबाई ने सेवा सदन नामक संगठन की स्थापना की थी। यदि विकल्प में ए रमाबाई नाम होता तो उत्तर वही सही होता, तो यही क्या होता? उत्तर होता। और बीपीएससी ने इस मतलब एक क्वेश्चन पूछा था, लेकिन इसका रेखांकित कर दिया था, स्टार बनाकर आंसर दे दिया था, क्योंकि उसमें से कोई था नहीं। लेकिन लगभग में आप वो कर देंगे तब भी आपको वही चीज़ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है छियानवे, प्रार्थना समाज, यंग इंडिया, लोकहितवादी, सत्यशोधक समाज, रहनुमा मजदेवसन सभा, के निम्नलिखित में से सही संयोजन का क्या करना है, पहचानना है कि प्रार्थना समाज को किसने चलाया था, यंग इंडिया किसके है, लोक हितवादी किसको कहा जाता है, सत्यशोधक समाज के कौन है। तो ऐसे है रम रहनुमाई मजदेवसन, ये सब सभाएं जो है इनके जो संस्थापक हैं उनके आपको क्या है, जो जुड़े हैं या संस्थापक हैं उनके नामों को आपको इसमें लिखना है। तो उसी क्रम में सजोना है, तो ये याद रखिएगा। जैसे इस सत्यशोधक समाज आया, आपको मालूम है सत्यशोधक समाज का ज्योतिबा फूले, तो ज्योतिबा फूले आपका तीसरे पे दूसरे पे जो भी हैं उनको आप करेंगे तो इसमें कौन कौन है ये देखना है। तो प्रार्थना समाज आप देख रहे हैं कि प्रार्थना समाज का किसका है, तो प्रार्थना समाज जा रहा है आत्मा रंग पांडुरंग से, इनका हो जाएगा। इसके बाद आप देखेंगे कि यंग इंडिया कौन है, तो यंग इंडिया का क्या है, मोहनदास करमचंद्र गांधी है, यंग इंडिया का संपादक किए थे। गोपाल हरि देशमुख को लोक हितवादी के नाम से जाना जाता है, किसको, गोपाल हरि देशमुख को। सत्यशोधक समाज ज्योतिबा फूले अभी हमने पढ़ा था। और इसके बाद रहनुमाई मजदेवसन जो है नौरोजी फुरदोनजी, नौरोजी फुरदोनजी इस सभा के संस्थापक रहे हैं। तो ऑप्शन आपका बी सही होता है। व्याख्या देखिए, ऑप्शन बी आपका सही है। प्रार्थना समाज की स्थापना अठारह सौ सड़सठ में बंबई में आचार्य केशव चंद्र सेन की प्रेरणा से आत्माराम पांडुरंग द्वारा की गई थी। महात्मा गांधी द्वारा प्रारंभ में किए गए समाचार पत्र इंडियन ओपिनियन ओपिनियन था, हरिजन था, यंग इंडियन था और नवजीवन था। ये चारों को याद रखिए कि इनकी जो पत्रिका है महात्मा गांधी के समाचार पत्र हैं तो कौन है उसमें, इंडियन ओपिनियन है, हरिजन है, यंग इंडिया है और नवजीवन है। ये चारों को नोट कर लीजिए। आगे है महात्मा गांधी के समाज सुधारक गोपाल जो सॉरी महाराष्ट्र के समाज सुधारक गोपाल हरि देशमुख लोक हितवादी के रूप में क्या है, विख्यात थे, प्रख्यात थे। तो उनको माना जाता था गोपाल हरि देशमुख को लोक हितवादी माना जाता था या उपाधि दी गई थी और ये महाराष्ट्र के रहने वाले थे। अठारह सौ तिहत्तर में सत्यशोधक समाज की क्या हुई, स्थापना की गई, किसके द्वारा, तो ज्योतिबा फुले द्वारा की गई थी। अठारह सौ इक्यावन में नौरोजी फुरदोनजी, जो नौरोजी फुर फुरदोनजी हैं, उन्होंने अन्य पारसी सहयोगियों के साथ रहनुमाई मजदेवसन सभा की स्थापना की थी। तो रहनुमाई जो सभा है, रहनुमाई सभा भी बोला जाता है कहीं कहीं, या रहनुमाई मजदेवसन सभा जो है वो किसने स्थापित किया था, तो नौरोजी, दादा भाई नौरोजी नहीं, नौरोजी याद रखिएगा, नौरोजी फुरदोनजी, नौरोजी फुरदोनजी ने अठारह सौ इक्यावन में क्या किया था, रहनुमाई मजदेवसन सभा की स्थापना की थी। इसीलिए विकल्प क्या है आपका बी सही है। आगे चलते हैं, संतानवे नंबर क्वेश्चन है।
नाई धोबी बंद सामाजिक बायकाट का एक स्वरूप था जो 1919 में हुआ था। कहाँ चलाया गया था? नाई धोबी बंद सामाजिक बायकाट का एक स्वरूप था। बायकाट मतलब बहिष्कार किया गया था समाज के द्वारा नाई धोबी बंद। तो ये कहाँ किया गया था ये आपको बताना है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों ये सही हो जाएगा। ये कहाँ किया गया था? तो किसानों द्वारा प्रतापगढ़ जिले में चलाया गया था। जो नाई धोबी बंद सामाजिक बायकाट का एक स्वरूप था जो 1919 में किसानों द्वारा प्रतापगढ़ जिले में चलाया गया था। अब इसके बारे में हम जान लेते हैं क्या था नाई बंद आंदोलन। व्याख्या देखिए, वर्ष 1919 के अंतिम दिनों में किसानों को संगठित विद्रोह खुलकर सामने आने आने लगे थे। 1919 में जो किसान थे उनका जो संगठित विद्रोह था वो खुलकर सामने आने लगा था। प्रतापगढ़ जिले की एक जागीर ने नाई बंद, जो नाई धोबी बंद सामाजिक बहिष्कार संगठित कार्रवाई की पहली घटना घटी। झुंगरी सिंह झुंगरी सिंह और दुर्गपाल ने इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, लेकिन जल्द ही यह आंदोलन में एक नया चेहरा उभरा, बाबा रामचंद्र। इसका तो नाम आप सुने होंगे, बाबा रामचंद्र, जिन्होंने आंदोलन की बागडोर ही नहीं संभाली अपितु उसे और मजबूत एवं जुझारू बनाया। बाबा रामचंद्र महाराष्ट्र के ब्राह्मण परिवार के थे। 1920 में 1920 के मध्य में वे एक किसान नेता के रूप में उभरे। उन्होंने अवध के किसानों को संगठित करना शुरू किया। उनमें से उनके जो उनमें संगठन की अद्भुत क्या थी शक्ति थी बाबा रामचंद्र के। तो यहाँ से दो देखने को मिल रहा है कि नाई धोबी बंद आंदोलन को एक मतलब आगे किसने बढ़ाया, तो आपका हो जाएगा बाबा रामचंद्र, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है अंठानवे, पंजाब भूमि हस्तांतरण अधिनियम कब पारित किया गया था? पंजाब भूमि हस्ताक्षर हस्तांतरण अधिनियम हस्तांतरण अधिनियम कब पारित किया गया था ये बताना है आपको। तो आंसर आपका सी सही हो जाएगा दोस्तों, 1900 में किया गया था। किसमें किया गया था? 1900, याद रखिएगा। व्याख्या देख लीजिए, वही चीज है। पंजाब भूमि हस्तांतरण अधिनियम 1900 में पारित किया गया, जिससे कृषकों की भूमि का गैर कृषकों के पास हस्तांतरित होना समाप्त हो गया। आगे देखिए निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। अवध के एका आंदोलन का उद्देश्य क्या था? अवध के एका आंदोलन का उद्देश्य क्या था? ऑप्शन ए सरकार को लगान देना बंद करना, बी था जमींदारों के अधिकारों की रक्षा करना, सी है सत्याग्रह की समाप्ति, डी है लगान का नगद में परिवर्तन। तो आंसर क्या हो जाएगा निन्यानवे का? तो निन्यानवे का डी हो जाएगा दोस्तों, लगान का नगद में परिवर्तन आपका आंसर हो जाएगा। तो अवध के एका आंदोलन का उद्देश्य था लगान का नगद में परिवर्तन, आप आंसर कर लेंगे डी। व्याख्या देख लीजिए। एका आंदोलन 1921 से 1922 के मध्य हुआ था। जो एका आंदोलन कब हुआ था? तो 1921 से 1922 के मध्य हुआ था। एका आंदोलन का नेतृत्व पिछड़ी जाति के मदारी पासी ने किया था। मदारी पासी ने क्या किया था? एका आंदोलन का नेतृत्व किया था। और एका आंदोलन जो है कब हुआ था? तो 1921 से 1922 के मध्य हुआ था। इसको याद रखिएगा। मिलान क्रम करने में ये सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्रम करने के लिए दे देगा। इस आंदोलन में जिसकी गतिविधियों के मुख्य केंद्र हरदोई, बाराबंकी, बहराइच तथा सीतापुर थे। किसानों की मुख्य शिकायतें लगान में बढ़ोतरी और उपज के रूप में लगान में बढ़ोतरी और उपज के रूप में लगान वसूल करने की प्रथा को लेकर थी। दो बार ये हमको लग रहा है दिक्कत हो गया है, तो टाइपिंग हो गया है। किसानों की मुख्य शिकायतें की क्या थी कि लगान में बढ़ोतरी और इसके बाद क्या है, लगान के रूप में जो है, लगान के रूप में, लगान के रूप में, लगान में बढ़ोतरी और उपज के रूप में लगान वसूलने की जो प्रथा थी, प्रथा को लेकर की गई थी। तो इसको याद रखिएगा कि मुख्य शिकायतें क्या थी कि लगान में जो है क्या है, बढ़ोतरी हुई थी और उपज के रूप में क्या है, उपज के रूप में लगान वसूलने की प्रथा को लेकर की गई थी। किसानों से 50% अधिक लगान वसूल किए जा रहे थे। कितने प्रतिशत? तो 50% अधिक लगान वसूल किए जा रहे थे। जमींदारों के गुर्गे ठेकेदारों किसानों को प्रताड़ित करते थे। एका आंदोलन का राष्ट्रवादियों द्वारा निर्धारित अहिंसक नीतियों में विश्वास कम था। जो आंदोलनकारी थे, राष्ट्रवादियों द्वारा निर्धारित अहिंसक जो उनकी नीतियां थी, उसमें एका आंदोलन क्रांतिकारियों का विश्वास कम था। फलस्वरूप राष्ट्रवादी नेता आंदोलन से अलग थलग पड़ गए और आंदोलन ने दूसरी राह पकड़ ली। इस आंदोलन में सरकार को लगान देना बंद नहीं किया गया, बल्कि आंदोलनकारियों की प्रमुख मांग थी बढ़ती जो बढ़ती महंगाई के कारण लगान का नगद में रूपांतरण किया जाए। बढ़ती महंगाई के कारण लगान का नगद में रूपांतरण किया जाए। आगे चलते हैं।
सौ नंबर क्वेश्चन है, स्वामी सहजानंद का संबंध था। स्वामी सहजानंद का संबंध किससे था? बिहार के जनजातीय आंदोलन से, बिहार के जातीय आंदोलन से, बिहार के किसान आंदोलन से, बिहार के मजदूरों के आंदोलन के साथ। किसके साथ था? तो सी सही हो जाएगा, बिहार के किसानों के आंदोलन के साथ। स्वामी सहजानंद का जो संबंध था बिहार के किसान आंदोलन के साथ स्वामी सहजानंद का क्या था? संबंध था। व्याख्या देख लीजिए। स्वामी सहजानंद ने बिहार प्रांतीय किसान सभा की स्थापना की थी। बिहार प्रांतीय किसान सभा की स्थापना किसने की थी? तो स्वामी सहजानंद ने की थी। वे अखिल भारतीय किसान सभा के एक प्रमुख नेता भी थे। उनका संबंध बिहार के किसान आंदोलन से था। इनके कृषि सुधार कार्यक्रमों का वास्तविक लक्ष्य जमींदारी प्रथा का उन्मूलन तथा किसानों को मालिकाना अधिकार दिलाना था। किसानों के प्रति इनकी समर्पित सेवाओं के कारण इन्हें किसान प्राण कहा जाने लगा था। तो किसान प्राण किसे कहा जाता है? तो स्वामी सहजानंद को कहा जाता है। ये भी याद रखिएगा, ये अच्छा क्वेश्चन बन जा सकता है यहाँ से। तो फ्रेंड्स ये थे आपके वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें दोस्त, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद साथियों, नमस्कार।